हेलो व्यूअर्स, आज के वीडियो में हम कक्षा दसवीं अंग्रेजी विषय की तैयारी करेंगे। त्रैमासिक एग्ज़ाम की आपकी त्रैमासिक एग्ज़ाम आने वाली है, सात अक्टूबर से शुरू होगी और उसकी तैयारी आप शुरू कर देनी चाहिए। तो अंग्रेजी की तैयारी के अंतर्गत हम करेंगे आज पैसेज, unseen passage जो कि आपके एग्ज़ाम में आता है, वेरी इंपॉर्टेंट होता है। तो unseen passage करेंगे। unseen passage कैसे करते हैं, इसके साथ ही English में हमने एप्लीकेशन, इम्पोर्टेंट एप्लीकेशन का वीडियो पहले ही बना दिया है, यदि आपने नहीं देखा हो तो देखकर उससे तैयारी कर सकते हो। इसके साथ ही अंग्रेजी के सभी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के वीडियो जल्द ही आने वाले हैं, तो इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जिससे कि आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। तो शुरू करते हैं। Instruction, read the following passage and answer the question given below them. तो यह पैसेज हमें पढ़ना है और पैसेज पढ़कर नीचे जो प्रश्न दे रखे हैं उनके उत्तर हमें देना है इस पैसेज में से ही। तो हम इस पैसेज को पढ़ेंगे। Today perhaps your only association with the word polio is the Sabin oral vaccine that protect children from disease. तो यहाँ पे इस वाक्य का अर्थ है, वर्तमान में शायद आप पोलियो से जो संबंध बनाते हो वह केवल सैबिन ओरल वैक्सीन से है, जो कि पोलियो से, पोलियो की बीमारी से बच्चों को, चिल्ड्रन को प्रोटेक्ट करती है। 55 इयर्स एगो, 55 वर्ष पूर्व, this was not so, यह इस प्रकार नहीं था। The dreaded disease which mainly affect the brain and the spinal cord. The dreaded disease मतलब भयानक बीमारी, which mainly affect जो मुख्य रूप से अफेक्ट करती थी, the brain and the spinal cord, brain और स्पाइनल कॉर्ड को। Cases, cases stiffening and weakening of the muscles, जिससे कि मसल्स में कमजोरी, क्रिपलिंग खिंचाव एंड पैरालिसिस लकवा हो जाता है। Which is why I am in a wheelchair today, जिसके कारण ही मैं आज व्हील चेयर पर हूँ। If somebody had predicted when I was born that this would happen to me, no one would have believed it. If somebody यदि कोई, प्रेडिक्टेड भविष्यवाणी करता, when I was born जब मेरा जन्म हुआ था तब यदि कोई इस प्रकार की भविष्यवाणी करता, that this would happen to me कि ऐसा मेरे साथ होगा, तो यहाँ जो लेखक इनको क्या हो गया था, इनको क्योंकि व्हील चेयर पे थे, इसका मतलब ये है कि इनको पोलियो हो गया था। और इनका ये कहना कि जब मेरा जन्म हुआ था उस समय कोई यदि यह भविष्यवाणी करता कि मेरे साथ ऐसा होगा, मतलब मुझे पोलियो हो जाएगा, तो कोई यकीन भी नहीं करता। No one would have believed it, कोई इस पर विश्वास नहीं करता।
I was the seventh child in a family, मैं सातवां बच्चा था परिवार का। Of four pair of brother and sister, four pair मतलब चार जोड़ी भाई और बहनों में जो सातवां बच्चा मैं था। With a huge twenty three years gap between the first and the last, जिनमें एक बड़ा गैप था ट्वेंटी थ्री ईयर का, तेईस वर्ष का गैप था प्रथम और आखिरी में। मतलब पहला जो चिल्ड्रन था और जो लास्ट चिल्ड्रन था उन दोनों चिल्ड्रंस के बीच में ट्वेंटी थ्री ईयर्स का गैप था। आई वाज टोल्ड डेट, मैंने कहा, अनलाइक द अदर, दूसरों की तरह, I was so fair and brown haired, मेरे दूसरों की तरह नहीं थे, मतलब आई वाज सो फेयर, मैं इतना गोरा था और ब्राउन हेयर्ड मतलब मेरे बाल ब्राउन थे। That I looked for like a foreigner, जिसके कारण मैं एक फॉरेनर विदेशी की तरह लगता था। Then the Dawood Bohri, Dawood Bohri की तुलना में मैं एक फॉरेनर की तरह लगता था। I was also considered to be the healthiest of the brood, और मैं उन सब में सबसे ज़्यादा हेल्थिएस्ट मतलब स्वस्थ भी था। तो भी जो लेखक है उनको पोलियो हो गया था और वो व्हील चेयर पर थे। तो इस प्रकार से एक छोटा सा गद्यांश है और इसके बाद जो क्वेश्चन है इनके आंसर हमें देने हैं। The narrator of the passage is a patient of, narrator मतलब जो कथा कह रहे हैं इस पैसेज में वह किसके पेशेंट है। Is a patient of, the narrator of the passage is a patient of, वो किसके पेशेंट थे? तो यहाँ पे है सेरिब्रल अटैक, पोलियो, डायबिटीज या हार्ट डिसीज। तो यहाँ आंसर आएगा पोलियो, पोलियो के पेशेंट थे। इसके बाद दूसरा है to say something about the future is to, कुछ भी भविष्य के बारे में कहना क्या कहलाता है? तो वर्डिक्ट, प्रेडिक्ट, एडिक्ट या प्रोटेक्ट। तो यहाँ आंसर आएगा प्रेडिक्ट, प्रेडिक्ट। इसके बाद अगला है the narrator was the seventh child in a family that had, जो नरेटर है जो कथा कह रहे हैं वो परिवार के सातवें बच्चे हैं। तो यहाँ पे है one score child, eight children, nine children या ट्वेंटी थ्री चिल्ड्रन। तो यहाँ आएगा एट चिल्ड्रन, क्योंकि उन्होंने कहा था फोर पेयर मतलब चार जोड़ी मतलब आठ चिल्ड्रन थे, उनमें से वो सातवें थे। इसके बाद अगला प्रश्न है polio the dreaded disease mainly affect the, polio भयानक बीमारी मेनली मतलब मुख्य रूप से अफेक्ट करती है, तो किसको अफेक्ट करती है मुख्य रूप से? तो हमें पता है यह ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड को अफेक्ट करती है, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड को। इसके बाद अगला प्रश्न है what made the narrator look like a foreigner, जो नरेटर है, कथा कहने वाले हैं, उनको वे फॉरेनर मतलब विदेशी की तरह क्यों लग रहे थे, क्यों लगते थे? तो इसमें चार ऑप्शन दे रखा है। पहला है he was fair and brown haired, वो गोरे थे और ब्राउन हेयर थे उनके। He was fair with red hair, वह गोरे थे लाल बालों के साथ। अगला he was fair and skinny, वह फेयर मतलब गोरे और स्किनी थे। और जो डी है he was dark and blonde, तो यहाँ पर जो है आंसर आएगा he was fair and brown haired, गोरे और ब्राउन हेयर के थे। तो इस प्रकार हमने unseen passage देख लिया है, ठीक है, unseen passage देखा है और हम और भी unseen passage देखेंगे क्योंकि unseen passage सबसे अधिक महत्वपूर्ण होते हैं और सबसे अधिक अंक भी हमें unseen passage से ही मिलते हैं। यदि ये हमारे सही हो गए तो हम आसानी से पास हो जाएंगे। और एप्लीकेशन भी आपको तैयार करनी है, एप्लीकेशन के साथ ही अब जल्द ही एसे और बाकी के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो भी जल्दी आने वाला है। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए कक्षा दसवीं की संपूर्ण तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।